हेलो सो आज हम एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है स्मॉल ऑसिलेशन ओके तो small oscillation mainly classical mechanics का एक टॉपिक है, जिससे अक्सर न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं NET/JAM में। सो स्मॉल ऑसिलेशन उन्हीं सिस्टम्स के लिए अप्लीकेबल है जो सिस्टम कंजर्वेटिव होते हैं। कंजर्वेटिव सिस्टम्स वो होते हैं जिनका टोटल एनर्जी जो है वो कंजर्व्ड रहे, जिसकी टोटल एनर्जी क्या रहे, कंजर्व्ड। नाउ एक और सिस्टम, अगर कंजर्वेटिव सिस्टम जो होता है उसकी जो पोटेंशियल एनर्जी है वो ओनली फंक्शन होती है पोजीशन की। ओके, सो ये बात भी इंपॉर्टेंट है। So small oscillation is applicable for conservative systems, और कंजर्वेटिव सिस्टम का मतलब potential energy is the function of position only. Okay, now small oscillation problem solve करने के लिए कई मेथड्स होते हैं, कई मेथड्स होते हैं। उनमें से एक मेथड है जो मैट्रिक्स मेथड कहलाता है। ओके, सो हम बेसिकली मैट्रिक्स मेथड पर कंसंट्रेट करेंगे। मैट्रिक्स मेथड बहुत ज़्यादा अप्लीकेबल है कि जिस सिस्टम के अंदर टू या more than two objects present हों। अब अगर किसी सिस्टम के अंदर एक ऑब्जेक्ट है वो उसके लिए भी अप्लीकेबल है, लेकिन जिन सिस्टम में दो या दो से ज़्यादा बॉडीज प्रेजेंट हैं उनके लिए वो बहुत ईजिली जो है न्यूमेरिकल को सोल्व करवा देता है। तो दूसरा पॉइंट मैंने यही डाला था, and this is also applicable for one body system. Now इस न्यूमेरिकल को सोल्व करने का क्या मतलब है और इस न्यूमेरिकल को हम कैसे सोल्व करें, what is the methods to solving the numerical. Actually small oscillation का मतलब समझिएगा आप, मैं एक आपको दिखाता हूँ कि सपोज करो ये एक स्ट्रिंग है और इस स्ट्रिंग के एक मास अटैच है, ओके, और इसने इस मास को आपने थोड़ा सा डिस्प्लेस किया। अब जो हम डिस्प्लेस कर रहे हैं तो जो हम जो फोर्स लगा रहे हैं वो फोर्स पहली बात बहुत कम होना चाहिए, तभी इस, ये स्मॉल ऑसिलेशन के अंडर आएगा। Okay, the force applied to the system is very small. इतना स्मॉल होना चाहिए कि ये जो ऑब्जेक्ट है जो डिस्प्लेस करेगा ड्यू टू फोर्स, ये जो डिस्प्लेसमेंट है एक्स, वो डिस्प्लेसमेंट क्या होनी चाहिए, स्मॉल होनी चाहिए। ओके, तो स्मॉल ऑसिलेशन इसीलिए कहा गया इस टॉपिक को कि जो डिस्प्लेसमेंट होगी वो क्या रहेगी, हमारी स्मॉल रहेगी। ओके,
नाउ क्या क्या मेथड्स हैं इसको सोल्व करने के, ज़रा उन पर ध्यान देते हैं। तो मैं कुछ मेथड्स बना रखे हैं न्यूमेरिकल्स को सोल्व करने का। तो स्टेप फर्स्ट, इन मेथड्स को सोल्व करने का पहला स्टेप, जितने सिस्टम के अंदर आपकी बॉडी हैं उतनी ही डिस्प्लेसमेंट मान लो। पहली ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट नीटा वन, दूसरे ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट नीटा टू, तीसरे का अगर तीसरा हो तो नीटा थ्री, नीटा फोर, इस तरीके से जितने सिस्टम के अंदर ऑब्जेक्ट हैं उतने ही डिस्प्लेसमेंट मान लो, नीटा वन, नीटा टू, नीटा थ्री।
और आपको एक बात और माननी है कि जब इस सिस्टम को आपने डिस्प्लेसमेंट किया, इसको डिस्प्लेस किया, तो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में किया। मैं अज्यूम करता हूं कि आपने डिस्प्लेसमेंट किधर किया है, इस टाइप, इस तरह किया है। तो पहले ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट क्या हो गया, नीटा वन, दूसरे ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट क्या हो गया, नीटा टू। ओके, तो पहला स्टेप यही था, क्या अज्यूम कर लो, assume the system move in one direction and say eta one, eta two, eta three are the displacement of the each object. पहला स्टेप समझ में आ गया। दूसरा स्टेप, अगर आपने डिस्प्लेसमेंट किया है तो सीधी सी बात है सिस्टम के अंदर काइनेटिक एनर्जी आ गई होगी। अब उस काइनेटिक एनर्जी को हम लिखें कैसे, तो काइनेटिक एनर्जी को लिखने का जो तरीका है वो सिंपल सा है। काइनेटिक एनर्जी कुछ इस तरीके से जनरल एक्सप्रेशन देता हूँ, summation half M displacement dot square, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी हमारी क्या होती है, हाफ एम we square होती है, और वेलोसिटी क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट का डॉट। अब ये समेशन कितना चलेगा, समेशन जितने इस सिस्टम के अंदर ऑब्जेक्ट हैं, जैसे मैंने जो ऊपर एग्जांपल लिया, इस एग्जांपल में हमारे पास दो ऑब्जेक्ट हैं, तो समेशन पहली, पहले तो इस ऑब्जेक्ट के लिए लिखेंगे प्लस इस ऑब्जेक्ट के लिए लिखेंगे, समझ में आया? अब देखो पहले ऑब्जेक्ट के लिए काइनेटिक एनर्जी कैसे लिखें भाई, हाफ इसका मास एम, इसकी डिस्प्लेसमेंट नीटा वन का डॉट का स्क्वायर, दूसरे ऑब्जेक्ट के लिए half M eta two dot का स्क्वायर। तो बताओ काइनेटिक एनर्जी लिखनी आ गई नहीं लिखनी आ गई?
काइनेटिक एनर्जी में उतनी ही टर्म रहेंगी जितनी टर्म जो है, जितने आपके मास अटैच हैं। अगर तीन मास होते तो एक और टर्म आ जाती हाफ एम नीटा थ्री डॉट का स्क्वायर। समझे नहीं समझे? तो स्टेप नंबर सेकंड भी आपको समझ में आ गया होगा। Now proceed to the step number third. Step number third हमारा और भी सिंपल है, इसमें हमें एक्सप्रेशन लिखना है पोटेंशियल एनर्जी का।
पोटेंशियल एनर्जी कैसे लिखी जाती है एक बार तरीका सीख लो। हाफ समेशन अगेन चलेगा, हाफ के, के क्या है ये, spring constant, extension minus compression का स्क्वायर, एक्सटेंशन माइनस कंप्रेशन का स्क्वायर। ओके, कैसे लिखा जाएगा आप ध्यान से सुनो। पहले सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात, पोटेंशियल एनर्जी में उतनी ही टर्म रहेंगी जितनी की आपकी स्प्रिंग अटैच है सिस्टम में। पिछले एग्जाम्पल में एक स्प्रिंग थी तो पोटेंशियल एनर्जी के अंदर एक टर्म आएगी। क्लियर बात? अब देखो पिछले एग्जाम्पल में ध्यान देते हैं क्या हो रहा था। ध्यान ये हो रहा था कि ये जो स्प्रिंग है, इस स्प्रिंग को, इस स्प्रिंग की एक्सटेंशन भी हो रही थी, कंप्रेशन भी। कैसे? देखो इस, इसको सिस्टम को इधर डिस्प्लेस किया है। अब देखो ये जो नीटा टू है, नीटा टू जो है इस स्प्रिंग को खींचने की कोशिश कर रहा है। तो अगर ये खींचने की कोशिश कर रहा है तो ये किसके काम, ये क्या कर रहा है, एक्सटेंशन। एक्सटेंशन कौन कर रहा है जी, नीटा टू।
और जो नीटा वन है वो इस स्प्रिंग को कंप्रेस करने की कोशिश कर रहा है, तो जो कंप्रेस कर रहा है वो कौन है, नीटा वन। समझा नहीं समझे? जो एक्सटेंशन है वो नीटा टू कर रहा है और कंप्रेस स्प्रिंग को कौन कर रहा है, नीटा वन। मेरी बात समझे? तो अब देखो इस एग्जाम्पल में एक्सटेंशन कौन करेगा भाई, एक्सटेंशन कर गया नीटा टू और कंप्रेस कौन कर गया, नीटा वन। तो आपका पोटेंशियल एनर्जी लिख दिया हमने हाफ के नीटा टू माइनस नीटा वन का होल स्क्वायर। बताओ समझ में आया नहीं समझे? ये जो पोटेंशियल एनर्जी में जितनी टर्म होंगी, कितनी टर्म होंगी, जितनी आपकी स्प्रिंग अटैच होंगी, जितनी स्प्रिंग लोगे उतना ही आपका पोटेंशियल एनर्जी की टर्म आती चली जाएँगी। बताओ समझ में आया नहीं आया? मैं एक एग्जाम्पल और दिखाता हूँ आपको, ऐसे नहीं, देखो जैसे मैंने ये एग्जाम्पल लिया, अब इसमें मैं दोनों चीज़ें लिख के आऊँगा। सबसे पहले ये तीन ऑब्जेक्ट का सिस्टम बन गया। अब बताओ पहले की मैंने नीटा वन मान ली, नीटा टू मान ली, नीटा थ्री, सारे सिस्टम को इधर मैंने डिस्प्लेस मान, मान लिया। अब सबसे पहले काइनेटिक एनर्जी लिखते हैं। काइनेटिक एनर्जी में कितनी टर्म आएंगी, जितने मास होंगे। मास कितने हैं, एक दो तीन। अब पहले वाले मास की वजह से kinetic energy half M eta one dot का स्क्वायर, दूसरे वाले की वजह से half M eta two dot का स्क्वायर, और तीसरे वाले की half M eta three dot का स्क्वायर। बताओ काइनेटिक एनर्जी लिख दी नहीं लिख दी? अब बात आई पोटेंशियल एनर्जी लिखने की। पोटेंशियल एनर्जी कितनी, कितनी टर्म्स आएंगी, उतनी टर्म जितनी स्प्रिंग है। कितनी स्प्रिंग है जी आपकी, तीन स्प्रिंग है। ये क्या हो गया, हाँ जी तीन स्प्रिंग है। अब जितनी स्प्रिंग है उतनी ही आपकी पोटेंशियल एनर्जी में टर्म आ जाएंगी। अब पहली स्प्रिंग की वजह से लिखते हैं जी, पहली स्प्रिंग को नीटा टू तो एक्सटेंशन कर रहा है भाई, स्प्रिंग को खींच रहा है, और नीटा वन क्या कर रहा है, कंप्रेस। तो क्या हो गया, eta two minus eta one का स्क्वायर। दूसरी स्प्रिंग को देखना जरा, नीटा थ्री तो एक्सटेंड कर रहा है और नीटा टू क्या कर रहा है, कंप्रेस कर रहा है, तो eta three minus eta two का स्क्वायर। बताओ लिखना है नहीं है? एक और एग्जाम्पल ले लो, एक और एग्जाम्पल लो। ये देखो इसमें क्या है, ये सिस्टम बना दिया मैंने, ये जो है इधर फिक्स है, ये जो है वॉल के अटैच्ड है, ठीक है, और आपकी दो स्प्रिंग है और दो मास है। अब देखो ध्यान से, सबसे पहले काइनेटिक एनर्जी में कितनी टर्म आएंगी, मैंने बताया काइनेटिक एनर्जी में उतनी टर्म आएंगी जितने मास हैं। मास कितने हैं, दो, एम वन और एम टू। मैंने सारे सिस्टम को इधर डिस्प्लेसमेंट मान लिया जी, ठीक है। पहले का डिस्प्लेसमेंट नीटा वन, दूसरे का डिस्प्लेसमेंट नीटा टू। अब पहले की काइनेटिक एनर्जी लिखना चाहें सिस्टम की तो half M eta one dot का square, half M eta two dot का स्क्वायर। बताओ काइनेटिक एनर्जी लिखना तो बहुत आसान है। अब चलो पोटेंशियल एनर्जी लिखते हैं। तो पोटेंशियल एनर्जी को लिखना है तो पहली कितनी स्प्रिंग है, दो स्प्रिंग है, तो कितनी टर्म आएंगी, दो टर्म आएंगी। अब चलो पहली वजह की वजह से लिखते हैं। पहली स्प्रिंग एक तरफ से तो फिक्स है और दूसरी तरफ से नीटा वन से खींची जा रही है, मतलब स्प्रिंग का क्या हो रहा है जी, एक्सटेंशन हो रहा है। और स्प्रिंग का अगर एक्सटेंशन हो रहा है तो ओनली एक्सटेंशन वाली टर्म आएगी हाफ के नीटा वन का स्क्वायर। समझे नहीं समझे? अब दूसरी स्प्रिंग का नीटा टू तो एक्सटेंशन कर रहा है और नीटा वन क्या कर रहा है, कंप्रेस, तो इसमें क्या आएगी, हाफ के eta two minus eta one का स्क्वायर। तो ये हमें काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी लिखने का तरीका हमें आना चाहिए। पहला स्टेप हमारा यही होता है। क्लियर जी? अब देखो क्या था अगला स्टेप, पहला क्या लिखा है मैंने, आपने काइनेटिक एनर्जी लिख ली, फिर हमने क्या लिख लिया, पोटेंशियल एनर्जी। उसके बाद मैंने कहा कि kinetic energy and potential energy को थोड़ा सिंपल फॉर्म में लिखो। सिंपल मतलब स्क्वायर वगैरह खोल दो। जैसे कि काइनेटिक एनर्जी तो सिंपल थी, पोटेंशियल एनर्जी में देखो ये आ रहा था ना, पोटेंशियल एनर्जी में क्या आ रहा था, होल स्क्वायर आ रहा था, आ रहा था होल स्क्वायर। इसको मैंने खोल के थोड़ा सिंपल वे में लिख लिया, ठीक है। Write down the expression in the simple form. This is the step number fourth. Now step number fifth. Step number fifth में आपको वी आई जे और टी आई जे कैलकुलेट करना है। अब ये वी आई जे क्या होता है और टी आई जे क्या होता है, ध्यान से सुनो। वी आई जे का मतलब curly square V upon curly N I curly N J. मतलब अगर वी आई आई, अब देखो सिस्टम में पार्टिकल कितने हैं जी, दो। अगर दो पार्टिकल हैं इस एग्जाम्पल के अंदर तो आपका जो आई की वैल्यू है वो वन भी हो सकती है और टू भी हो सकती है। सिमिलरली जे की वैल्यू वन भी हो सकती है और जे की वैल्यू कितनी हो सकती है जी, टू भी हो सकती है। समझे नहीं समझे? अगर तीन पार्टिकल हो तो आई की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक चलेगी, वन टू थ्री। जे की वैल्यू कहाँ चलेगी, वन टू थ्री। अब देखो, सो दो पार्टिकल हैं इस सिस्टम में तो आई और जे की वैल्यू वन भी हो सकती है, टू भी हो सकती है। तो कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे जी, V one one, V two two, V one two, V two one. V one one का मतलब समझो, वी वन वन का मतलब curly square V upon curly N I curly N J, और आई और जे वन वन हो गए तो वन वन हो गए तो स्क्वायर हो गए नीचे, curly square V upon curly N one का स्क्वायर। तो अब देखो जरा पोटेंशियल एनर्जी दिख रही है आपको। इस पोटेंशियल एनर्जी के एक्सप्रेशन को आपको दो बार डेरिवेटिव करना है, किसके रेस्पेक्ट में, एन कह दो, निट्टा कह दो, इट्टा कह दो, कुछ भी कह दो, डिस्प्लेसमेंट के रेस्पेक्ट में करना है। तो भाई पहली बार इसका करेंगे तो बताओ क्या आएगा, बताओ बताओ जल्दी से, के एन वन और इसका जीरो हो जाएगा और इसका कितना आएगा जी, माइनस के एन टू आएगा ना, पहली बार में करेंगे। और जब दूसरी बार एन वन के रेस्पेक्ट में करेंगे तो ओनली के बच जाएगा, बचेगा नहीं बचेगा? सिंपल अपने नोटबुक में करके देखो। सिमिलरली ये निकाल लिया, ये निकाल लिया और ये निकाल लिया। बताओ वी आई जे निकालना आया नहीं आया? अब टी आई जे कैसे निकलेगा जी, काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी जो निकलेगी वो curly square T upon curly N I dot N J dot, ये डॉट वाली टर्म है क्योंकि देखो काइनेटिक एनर्जी में क्या आता है, डिस्प्लेसमेंट का डॉट। क्लियर? तो इसी तरीके से जब हम काइनेटिक एनर्जी का एक्सप्रेशन देखते हैं तो टी वन वन निकालेंगे, वन टू निकालेंगे, टू टू निकालेंगे, तो वो काइनेटिक एनर्जी निकाल लिया। Now step number six, step number six last step है, उसमें क्या होता है, हमें इस डिटर्मिनेंट को सोल्व करना है। हमें क्या करना है, इस डिटर्मिनेंट को सोल्व करना है। अब डिटर्मिनेंट कैसे सोल्व होगा जी, V I J minus omega square T I J का डिटर्मिनेंट का स्क्वायर। तो वी आई जे अभी अभी क्या आया था, वी आई जे क्या आया था भाई, V one one, V one two, V two one, V two two. भाई एक वी आई जे अगर मैं लिखना चाहूँ तो वो कैसे लिखा जाएगा आपका, V one one, V one two, V two one, V two two.
लिखा नहीं लिखा? ठीक है, तो इसमें वैल्यू पुट कर दो। सिमिलरली टी आई जे लिखना चाहें तो हम कैसे लिख सकते हैं बताओ? T one one, T one two, T two one, T two two, ये आपका टी आई जे हो गया। हो गया नहीं हो गया? ठीक है, तो आपने ये लिखा। अब इस डिटर्मिनेंट को सोल्व करना है तो डिटर्मिनेंट को सोल्व कर सकते हैं यार हम, कैसे बताओ? बताओ क्या होता है determinant? A B C D हो तो क्या होता है? A D minus C B. तो जब हम डिटर्मिनेंट सोल्व किया तो ये इक्वेशन आई। अब मैं के स्क्वायर को राइट हैंड साइड में चला गया, दोनों साइड स्क्वायर हैं तो क्या कर दें, स्क्वायर स्क्वायर को कैंसिल, अरे नहीं रूट अगर लेते हैं तो प्लस माइनस आता है, तो प्लस माइनस आता है तो एक बार तो माइनस आ गया के के बराबर और एक बार प्लस के के बराबर आ गया। के से के कट गया तो एक तो ओमेगा जीरो आ गया भाई और एक ओमेगा this one आ गया। मेरे पास समझे नहीं समझे? इसका मतलब जब उस सिस्टम को, ये वाला जो सिस्टम है, इस सिस्टम को हम डिस्प्लेस करेंगे तो एक तो ये हो सकता है कि वो ओमेगा जीरो, ओमेगा जीरो मतलब डिस्प्लेस ही ना हो, एक ये हो सकता है कि वो ओमेगा क्या हो, अंडर रूट टू के बाई एम या omega under root minus two K by M. ठीक है, तीन प्रकार का ऑसिलेशन इसका पॉसिबल है, zero, under root two K by M और माइनस टू के बाई एम। जो सबसे कम होता है उसको हम कहते हैं फंडामेंटल ऑसिलेशन, जो कम से थोड़ा ज़्यादा होता है उसको हम क्या कह देते हैं बताओ, फर्स्ट ओवरटोन, और उसके बाद क्या कहते हैं, सेकंड ओवरटोन। अब जैसे अगला क्वेश्चन देख लो जी, ये देखो, तो मैंने पहले तो काइनेटिक एनर्जी टर्म लिखी, आप आपसे जैसे मैंने बताया था लिखा, फिर मैंने पोटेंशियल लिखा, पोटेंशियल को सिंप्लीफाई किया, वी आई जे निकालेंगे, टी आई जे निकालेंगे, सोल्व करेंगे, फाइंड करो खुद से, नहीं है और न्यूमेरिकल ले इसको करो खुद से, ठीक है जी। सो this exam, ये कुछ हम स्मॉल ऑसिलेशन के बारे में पढ़ रहे थे। एक छोटा सा निष्कर्ष बताता हूँ आपको कि जब भी हम सिस्टम को डिस्प्लेस करें, इतना डिस्प्लेसमेंट करें कि वो मीन पोजीशन से स्लाइटली डिस्टर्ब हो, ठीक है, तो जब डिस्टर्ब करते हैं तो वो दोबारा अपने पास आने की कोशिश करता है, मीन पोजीशन पे आने की कोशिश करता है। उदाहरण दो आपको, जैसे एक पेंडुलम है, देखो एक कोई नहीं समझाते हैं, देखो जी एक पेंडुलम है, इससे अच्छा समझ में आएगा, ठीक है। ये पेंडुलम आपकी मीन पोजीशन पे है, ठीक है, तो मैंने इसको थोड़ा सा क्या किया, डिस्प्लेस किया, तो डिस्प्लेस किया तो ये यहाँ पर आ गया, आ गया नहीं आ गया। अब मैंने छोड़ दिया भाई, एक बार फोर्स लगाया और उसके बाद मैंने क्या कर दिया, छोड़ दिया। तो अगर आप छोड़ते ही वो दोबारा अपनी मीन पोजीशन पे आता है तो उसका मतलब वो स्टेबल इक्विलिब्रियम में है। किसमें है, स्टेबल इक्विलिब्रियम। स्टेबल इक्विलिब्रियम क्या होता है, अगर उसको छोड़ते ही वो दोबारा अपनी मीन पोजीशन पर आता है तो उसको हम क्या कहते हैं, स्टेबल इक्विलिब्रियम। अब क्या हुआ है, ड्यू टू स्टेबल इक्विलिब्रियम जैसे आपने इसको डिस्प्लेस किया और छोड़ दिया तो अपनी मीन पोजीशन पे है, लेकिन वो मीन पर नहीं रहता, थोड़ा आगे निकल जाता है। क्यों निकलता है आगे, ड्यू टू इनर्शिया।
ड्यू टू इनर्शिया थोड़ा आगे निकल जाता है, ठीक है। जैसे उदाहरण देता हूँ आपको, इनर्शिया का एग्जांपल नहीं है पता आपको, इनर्शिया ऑफ मोशन। जैसे अगर बस चल रही है, ठीक है, और सडनली ब्रेक में लग जाए तो आप आगे जा, तो मतलब आप आगे जाके गिरते हो। तो आप आगे जाके क्यों गिरते हो? क्योंकि आपकी बॉडी जो है मोशन में थी और एकदम आपने अगर ब्रेक लगा दिए तो पाव तो हो गए रेस्ट पे, क्योंकि वो तो बस के टच है, लेकिन आपकी बॉडी अभी भी मोशन में है तो वो थोड़ी आगे निकल जाती है, समझे। तो आप आगे जाके गिरते हो, तो उसको हम क्या।